नमस्कार किसान भाइयों, भारत सरकार ने किसानों को बकरी पालन के लिए चार लाख रुपए तक का लोन बिना ब्याज पर देने का ऐलान कर दिया गया है। अब सभी देश के किसान परिवार चार लाख रुपए तक का लोन बकरी पालन के लिए ले सकते हैं, लेकिन इस लोन को लेने के लिए आपको पांच सवालों के जवाब सही से जानने होंगे और इन सभी सवालों को सही तरह से जानने के बाद आप किसान साथी आसानी से लोन ले सकते हैं। मोदी सरकार की ओर से नई शुरुआत की गई है। इन चार लाख रुपए लोन के पीछे आपको इन पांच सवालों को जानना जरूरी है ताकि आप सभी किसान साथियों को लोन लेने के लिए कोई भी प्रकार की दिक्कत ना हो। तो सबसे पहला सवाल है, बीस बकरियों पर लोन कितना मिलेगा? तो आपको बता दें, मोदी सरकार ने जब से देश में बकरी पालन लोन योजना को शुरू किया है तो इसके लिए बीस बकरियों पर सरकार की ओर से चार लाख रुपए तक का लोन देने की बात कही है और ये चार लाख रुपए का लोन हर किसान के बैंक खाते में पहुंचाया जाएगा, लेकिन इसके लिए आपको आवेदन करना होगा और आवेदन की प्रोसेस के लिए आपको आगे वीडियो में बताया जाएगा। और नंबर दो नंबर सवाल है, बकरी पालन लोन की ब्याज दर क्या होगी? तो किसान साथियों, आपको बता दें, इस बकरी पालन लोन के लिए सरकार ने अभी तक चार परसेंट ब्याज दर रखी है, लेकिन जिस किसान साथी के पास पशु किसान क्रेडिट कार्ड अवेलेबल होगा तो उस किसान को ब्याज में छूट दी जाएगी और तैंतीस परसेंट की subsidy भी दी जाएगी। लेकिन ये subsidy हर किसान के बैंक खाते में नहीं आएगी। इसके लिए एस सी, एस टी के और अन्य पिछड़ा वर्ग के जो किसान होंगे उन्हीं किसानों को तैंतीस परसेंट की subsidy का फायदा भी सरकार की ओर से दिया जाएगा। और अब नंबर तीन है सवाल है, बकरी पालन लोन ऑनलाइन मिलेगा या ऑफलाइन, इसका आवेदन किस प्रकार होगा? तो किसान साथियों, दोनों प्रक्रिया ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों प्रक्रिया जारी की गई है, लेकिन कुछ राज्यों में ऑनलाइन प्रक्रिया जारी की जाती है, जिसमें राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश राज्यों में ऑनलाइन प्रक्रिया है। और ऑफलाइन प्रक्रिया की बात करें तो बिहार, असम, मेघालय, त्रिपुरा, झारखंड राज्यों में इसकी ऑफलाइन प्रक्रिया से बकरी पालन लोन के लिए आवेदन किया जा रहा है। अब नंबर चार नंबर सवाल की बात करते हैं तो बकरी पालन लोन की किस्तें हर महीने कितने रुपए की जमा करवानी होगी? तो किसान साथियों, अगर आप लोन चार लाख रुपए का लेते हैं तो इसमें आपको किस्तें आपको जमा करवानी होती है, लेकिन ये किस्तें आपको केवल दो हजार रुपया प्रति माह के हिसाब से आपको किस्तें जमा करवानी होगी। और दो दो हजार रुपये जिस प्रकार आप समय पर किस्तों का भुगतान करेंगे तो सरकार की ओर से आपको तीस हजार की subsidy पूरे लोन पर आपको आर्थिक सहयोग के रूप में आपके बैंक खाते में सरकार जारी करेगी। तो बकरी पालन लोन अभी केंद्र सरकार की नई स्कीम है, जिसके तहत आपको लोन में किस्तों के तौर पर आप छूट भी दी जाती है। और नंबर पांच सवाल है, बकरी पालन लोन की शर्तें क्या होगी और डॉक्यूमेंट कौन कौन से होंगे, इनको भी जानना आपको जरूरी है, क्योंकि शर्तें अगर आप किसान साथी अधूरी रखते हैं तो फिर आपको बकरी पालन लोन लेने के लिए कई सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। और डॉक्यूमेंट अगर आपके पास नहीं होंगे तो फिर आपको लोन लेने में कई प्रकार की और समस्या भी खड़ी होगी, क्योंकि डॉक्यूमेंट के बिना आपको लोन कैसे अप्रूवल होगा। तो सबसे पहले आपको आवश्यक शर्तों के बारे में बताते हैं। आवश्यक शर्तों में किसान भारत देश का मूल निवासी होना चाहिए और किसान की आयु अठारह साल से साठ साल के बीच होनी चाहिए और किसान पर किसी भी पहले से बैंक का कर्जदार ऋणी नहीं होना चाहिए और किसान के पास आधा हेक्टेयर कम से कम जमीन होगी, तभी आप इस लोन की आवश्यक शर्तों को पूरा करके लोन की प्राप्ति कर सकते हैं। और अब चलिए बात करते हैं डॉक्यूमेंट की। तो डॉक्यूमेंट में सबसे पहले आपका Aadhaar card, PAN card, bank account number, passport size photo और मोबाइल नंबर होने जरूरी है। और ये पांच डॉक्यूमेंट अगर आपके पास मौजूद होंगे तो आपको लोन लेने से कोई नहीं टाल सकता। सरकार की जो बकरी पालन लोन योजना है, इसका फायदा आप सभी किसान साथियों को अवश्य दिया जाएगा। और इस केंद्र सरकार की स्कीम का फायदा देश के करोड़ों किसान उठा रहे हैं। आप भी अगर आज से वंचित है योजना से तो और अपने बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं तो बकरी पालन विकल्प आपके लिए अच्छा विकल्प है। और खासकर गांवों के किसानों के लिए रोजगार के तौर पर बकरी पालन व्यवसाय सबसे अच्छा माना जाता है। अब अगर आपको लोन की आवश्यकता है और बकरी पालन की शुरुआत करना चाहते हैं तो किसान साथियों 20 बकरियों पर 4 लाख रुपए का लोन लेकर अपने बकरी पालन की शुरुआत कर सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से पूरी जानकारी देखिए, उसके बाद अपने बिजनेस की पूरी स्ट्रेटेजी को समझिए, उसके बाद शुरुआत कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने बकरी पालन लोन 4 लाख रुपए लेने की प्रोसेस को किसानों साथियों के बीच शेयर किया है। अगर किसान साथियों अगर आपकी कोई भी सवाल या डाउट क्लियर नहीं हुए हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और साथ में आप अपने कमेंट में अपने राज्य का नाम बताना ना भूले, ताकि नए वीडियो में उसी राज्य के बारे में पूरी जानकारी के साथ फिर से वीडियो बनाएं ताकि समझ में आ सके हर किसान को। Thank you, धन्यवाद।